तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो इंडियन पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग की नई भर्ती आ रही है, इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो भी भारतीय डाक विभाग की ओर से आउट कर दिया गया है इस भर्ती के लिए। तो पोस्ट नेम में आप देख सकते हैं, इस भर्ती में आपको postal assistant, sorting assistant, postman and mails guard and multitasking staff जैसा भी आपको इस वैकेंसी इस भर्ती में देखने के लिए मिलेगी, जो इंडियन पोस्ट ऑफिस की ओर से एडवर्टाइजमेंट की गई है इस भर्ती के लिए। इसके साथ साथ आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, जो आपको टोटल वैकेंसी मिलेगी इस भर्ती में वो मिलेगी 16,800 आपको टोटल वैकेंसी मिलेगी इस भर्ती में, जो इंडियन पोस्ट ऑफिस की ओर से निकाली गई है इस भर्ती के लिए। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ये जो इंडियन पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग की नई भर्ती आ रही है, इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में, इस भर्ती में आपको कौन-कौन सी पोस्टर्स देखने के लिए मिलेगी एंड टोटल आपको कितनी वैकेंसी मिलेगी इस भर्ती में। तो ये जो भर्ती आ रही है ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है, चाहे आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, इंडिया की किसी भी स्टेट में आप रहते हैं, आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी के बारे में अगर हम बात करें तो आपको इस भर्ती में 16,800 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी, जो इंडियन पोस्ट ऑफिस की ओर से एडवर्टाइजमेंट की गई है इस भर्ती के लिए। तो इस भर्ती का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो भी भारतीय डाक विभाग की ओर से आउट कर दिया गया है इस भर्ती के लिए। तो पोस्ट नेम में इस भर्ती में आपको post master, postal assistant, sorting assistant and mails guard जैसे भी वैकेंसी आपको इस भर्ती में देखने के लिए मिलेगी। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन में चाहे आपके पास 10वीं पास की मार्कशीट है, 12वीं पास की मार्कशीट है या ग्रेजुएशन डिग्री है, इनमें से अगर आपके पास कोई भी एक एजुकेशन सर्टिफिकेट है देन आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपको काफी अच्छी मिलेगी इस भर्ती में अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो। इन सब चीजों के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो जो इंडियन पोस्ट ऑफिस की ओर से नई भर्ती आ रही है इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। तो इस भर्ती में आपको मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस की आपको टोटल 8,275 वैकेंसी मिलेगी। Postal assistant and sorting assistant की आपको टोटल 3,534 वैकेंसी मिलेगी and postman and mails guard की आपको टोटल 4,991 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। एंड टोटल वैकेंसी के बारे में अगर हम बात करें तो इस भर्ती में आपको टोटल 16,800 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी, जो इंडियन पोस्ट ऑफिस की ओर से एडवर्टाइजमेंट की गई है इस भर्ती के लिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में। तो अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो अगर आप पोस्टल असिस्टेंट में एंड सॉर्टिंग असिस्टेंट में अप्लाई करते हैं तो आपको जो मंथली सैलरी मिलेगी वो मिलेगी 25,500 से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ तक। इसके बाद पोस्टमैन एंड मेल्स गार्ड में अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको जो मंथली सैलरी मिलेगी वो मिलेगी इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ तक। एंड लास्ट में अगर आप मल्टीटास्किंग स्टाफ में आपका सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको दी जाएगी वो दी जाएगी अट्ठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक। काफ़ी अच्छी सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं, इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं, देन आपकी मिनिमम एंड मैक्सिमम एज कितनी होनी चाहिए। तो आपकी जो एज है वो 18 से 41 साल के बीच बीच में होनी चाहिए। वहीं पे कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां पे छूट भी रखी गई है, जैसा कि जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं वो छियालीस साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। वही जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं वो चौवालीस साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। तो ये बात होगी एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में कि आपकी मिनिमम एंड मैक्सिमम एज कितनी होनी चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें कि अगर आपने हमारा जॉब्स के रिलेटेड Telegram Group ज्वाइन नहीं किया तो जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं देन आपके पास कौन-कौन से एजुकेशन सर्टिफिकेट होने चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। तो अगर आप मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप postal assistant, sorting assistant, postman and mails guard इन सभी पोस्टर्स में अप्लाई करना चाहते हैं देन आपके पास कम से कम 12th पास यानी कि बारहवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। तो ये बात होगी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में कि आपके पास कौन-कौन से एजुकेशन सर्टिफिकेट होने चाहिए अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कि इस भर्ती में जो सिलेक्शन किया जाएगा वो कैसे किया जाएगा। तो स्टेज वन में आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा और अगर आप ऑनलाइन एग्जाम को क्वालिफाई कर लेते हैं उसके बाद आपका कोई भी फिजिकल टेस्ट नहीं होगा, ना ही कोई आपका मेडिकल टेस्ट किया जाएगा, सीधी फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। और अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है देन लास्ट में आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी ज्वाइनिंग के लिए। तो इस तरह से इस भर्ती में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। तो ये बात होगी सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। और फ्रेंड्स अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू नोटिफिकेशन आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस भर्ती को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में कि स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट क्या है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। तो स्टार्टिंग डेट के बारे में अगर हम बात करें तो 2 अप्रैल 2022 से इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो लगना स्टार्ट हो जाएंगे और जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो है 27 अप्रैल 2022। तो ये बात होगी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म की फीस के बारे में तो अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं देन आपको जैसे सभी डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म की फीस के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं देन इस भर्ती के लिए जो अप्लाई मोड रहेगा वो रहेगा ऑनलाइन। आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे। और अगर आप जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं देन आपकी जो एप्लीकेशन फ़ी लगेगी वो लगेगी सौ रुपये। वही अगर आप एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं देन आपकी जो एप्लीकेशन फ़ी लगेगी वो लगेगी पचास रुपये। तो ये बात होगी एप्लीकेशन फॉर्म की फीस के बारे में। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें कि अगर आप इस भर्ती के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, जैसे कि इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं, इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं, इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं, या फिर हमारा जॉब्स के रिलेटेड Telegram Group ज्वाइन करना चाहते हैं, तो इन सभी के लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से सब चेकआउट कर सकते हैं इस भर्ती के बारे में।